अब बात कर लिते हैं मद्रप्रदेश के विधान सभास सत्र पी आज से इसके शुगवार्ट पने जारी है तहां मुठर सत्र के पहने दिन वाज़िपाल का अभिभाशक दोगा सत्र में पटाका प्रैक्ट्री में विश्वोट का बुद्दा भी उठेगा जो विपक्ष के स सबसे बड़ा भुद्दा है आपके बतादे कि विपक्ष सत्र पुद्दा भवन की आख का भी मुद्दा उठाने वाला है तो पशले दिनों आमने देखा था कि कुछ महीनों के पहले जब पूरु मुखी मंत्री शिवरासी चोहान की सरकार थी उस समय भी सत्र पुद्दा भवन में आख लगे थी उसका मुद्दा लगातार विपक्ष की ओर से उठाया जा रहा था आप ये माना जा रहा है कि सदन में कही ना कही एक बाप फिर से पटाका फ्यक्टी में विस्पोर्ट और सत्पुद्दा भवन की आख को लेकर ये बड़ा मुद्दा हो सकता है श बजर सत्र के पहने दिन राजपाल का भवाशर होगा बिधान सबा में सबसे बड़ी बात है कि पटाका फैक्ट्री में लगे आख का जो मुद्दा है यहां पर विपक्ष उठाता हुआ नजर आएगा लगातार कल से ही विपक्ष हमलावर है और साब तोर पर आपने देख बड़ा मामला हो गया है लोगों की जिन्दगी के साथ यहां पर खेला जा रहा है तो विपक्ष कल से ही हमलावर है उसके अलावा जो है हर्दा फैक्ट्री और सत्कुड़ा भवन में भी जो आग लगी थी उसका में मुद्दा यहां पर उठ सकता कि लगतार ऐसे मामले क्य लादीन है इसके अलावा बजट मद्देश में विकास के बजट को लेकर भी यहां पर चर्चा हो सकती और जो है सरकार मद्देश की जनता को बहुत सारी सावगात भी यहां पर देखने वाली बात होगी कि आखिर विधानसभा सत्र में किस प्रकार से हंगामा देखनी को मि होने जा रहा है उसे इस विधानसभा सत्र की शुरुवात राजजिपाल मंगुभाई चगनभाई पटेल के अभिभाशन से होगी जहां पर अभिभाशन में वो पास साल जो सरकार ने काम किया है उसका ब्योरा भी पेश करेगे और साथी साथ जो कम्या रही है उसके बारे कुछ खास हो सकता है राजजिपाल के अभिभाशन में और इसके साथ इस सदन के हंगामेदार होने के आसार भी